Hello everyone, good morning. Welcome to Aastha English school. आज हम करेंगे स्टैंडर्ड फर्स्ट में हिंदी की बुक रिमझिम के अंदर चैप्टर वन है वो झूला। ओके, तो यहाँ पर पहले blanks है जो छूट गए हमें शब्द लिखना है। तो अम्मा आज लगा दे झूला, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूँगा। झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता। इस झूले पर बड़ा मज़ा है, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता। झूल रही नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल उड़ चल, बरस रहा है रिमझिम रिमझिम, उड़कर मैं लूटूं दल बादल। ओके, ये हमारी blanks थी। तो अब हम पढ़ेंगे उसके वन वर्ड के आंसर, शॉर्ट आंसर पढ़ेंगे हम लोग। तो नंबर वन है, बच्चा अपनी अम्मा से क्या लगाने को कहता है? तो जो जहाँ पर क्या वहाँ पर क्या आएगा? झूला। तो आंसर सुनो, बच्चा अपनी माँ से, यहाँ आएगा झूला, झूला लगाने को कहता है। आपको सिर्फ जहाँ पर क्या है वहाँ पर लिखना है झूला, उसके बाद का उसके पहले का आपको वही लिखना है, जो लिखा है वही लिखना है क्वेश्चन वाला। नंबर टू है, बच्चा झूले पर बैठकर किसको छूना चाहता है? बच्चा झूले पर बैठकर किसको छूना चाहता है? तो जहाँ किसको है वहाँ पर आएगा आसमान को। तो आंसर सुनो, बच्चा झूले पर बैठकर आसमान को छूना चाहता है। नंबर थ्री, बच्चे के साथ और कौन-कौन झूला झूल रहे हैं? तो बच्चे के साथ और डाली और पत्ता झूला झूल रहे हैं। नंबर फोर, बच्चे को कहाँ पर बड़ा मज़ा आता है? बच्चे को कहाँ पर बड़ा मज़ा आता है? तो जहाँ पर कहाँ लिखा है वहाँ आपको लिखना है झूले पर। तो आंसर सुनो, बच्चों को झूले पर बड़ा मज़ा आता है। नंबर फाइव, बच्चा झूले से कहाँ ले जा चलने को कहता है? बच्चा झूले से कहाँ ले चलने को कहता है? तो कहाँ में आएगा क्या? दिल्ली और कलकत्ता। तो बच्चा झूले से दिल्ली और कलकत्ता ले चलने को कहता है। नंबर सिक्स, बच्चा झूलता है तब धरती क्या करती है? तो बच्चा झूलता है तब धरती, धरती भी झूलती है, धरती भी झूलती है। नंबर सेवन, कौन बरस रहा है? तो कौन में क्या आएगा? बादल, बादल बरस रहा है।
नंबर एट, बादल कैसे बरस रहा है? तो बादल कैसे में क्या आएगा? रिमझिम। कैसे में क्या आएगा? रिमझिम रिमझिम। बादल रिमझिम रिमझिम बरस रहा है। नंबर नाइन, बच्चा क्या लुटना चाहता है? तो क्या में क्या आएगा? दल बादल। तो बच्चा दल बादल लुटना चाहता है। बच्चा बादल के दल को लुटना चाहता है। ओके, नेक्स्ट है question answer, sorry right wrong है। नंबर वन है, बच्चा दीदी से झूला लगाने को कहता है, तो रॉन्ग है, क्योंकि फर्स्ट लाइन क्या है कि अम्मा आज लगा दे झूला, है ना, ऐसा फर्स्ट लाइन है वो, तो ये आएगा रॉन्ग। नंबर टू, बच्चा आसमान को छूना चाहता है, तो राइट। नंबर थ्री, डाली झूल रही, डाली झूलती नहीं है, तो रॉन्ग, क्योंकि डाली और पत्ता दोनों झूलता था, पत्ता पत्ता झूल रहा है। नंबर फोर, पत्ता पत्ता झूलता है, तो राइट। नंबर फाइव, झूले पर बच्चे को बड़ा, झूले पर बच्चे को मज़ा नहीं आता, तो राइट है। बच्चे ने क्या कहा था कि इस झूले पर बड़ा मज़ा है, ऐसी थी नहीं हमारी लाइन पोयम की। इसमें क्या है क्वेश्चन, झूले पर बच्चे को मज़ा नहीं आता, तो क्या आएगा? रॉन्ग आएगा। नंबर सिक्स, बच्चा झूले से दिल्ली कलकत्ता ले जाने को कहता है, तो है राइट। नंबर सिक्स, धरती झूल रही है, तो राइट आएगा। आसमान रिमझिम बरसता है, तो रॉन्ग, आसमान नहीं बादल, बादल रिमझिम बरसता है। नंबर नाइन, बच्चा बादलों के दल को लूटना चाहता है, तो आएगा राइट। ओके, यहाँ पर आपको क्या करना है, नाम पढ़ो, उसका पहला अक्षर लिखो। ओके, तो पहला क्या है, झरना। तो आपको झरना का बॉक्स के अंदर, जो चौखट के अंदर आपको झरना का झ करना है, झरना का ऐसे ज। फिर क्या है, छकड़ा का छ। फिर क्या है, लड़का का ल, और इख इनकी सेड़ी, इख की बड़ी ई। ओके, एंड डमरू का आएगा ड। ऐसा आपको फर्स्ट जो शब्द है, पहला आपको अक्षर है, वो आपको बॉक्स में लिखना है। यहाँ पर मैच करना है, तो लट्टू का लट्टू यानी कि भमेड़ा, झरोखा का ये झरोखा, छड़ी का छड़ी एंड इमली का इमली। ओके, नेक्स्ट पेज में आपको भी यहाँ पर भी आपको मैच करना है। तो पत्ता में आएगा ये पत्ता, ओके, पेड़ में आएगा पेड़, गठरी में ये गठरी, ठेला में ठेला, झूला में झूला और डाली में आएगा ये डाली। ओके, नेक्स्ट पेज आपको ड्रॉ करना है। खाई जगह भरो और छिपने की इन जगहों पर बच्चों के चित्र बनाओ। तो बच्चा यहाँ पर टेबल के नीचे यहाँ पर छुपेगा। ओके, यहाँ पर चारपाई के नीचे, और ये यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर ये पेड़ के घास के पीछे यहाँ छुपेगा, ग्रास के पीछे छुपेगा बच्चा। अब मैच करना है यहाँ पर वापस। ओके, तो ठेला का ठ ये रहा, ठेला का ठ। ओके, यहाँ पर फिर छाता का छ, ये भी छ आता है, अनार का अ आता है यहाँ पर। ओके, और दूसरा गठरी का, गठरी कहाँ गई, ये रही गठरी, नल का न आएगा। ओके, फिर ये गठरी, गठरी में ठ तो ये भी आ सकता है ठेला। हाँ, ऐसे आपको मैच करना है। यहाँ पर भी मैच करना है आपको। ये भी आपको पहले से देखना है आपको। डमरू का ड करना है आपको, ये डमरू का ड। ओके, अनार का अ, झरोखा का झ, झरोखा का ज इसमें कहाँ गया, ये रहा। ओके, ऐसे आपको फर्स्ट लेटर दिख के आपको इसमें मैच करना है। ओके, चलो तो ऐसे आपको जो चैप्टर वन है झूला, उसका आपको सिर्फ ये लिखना है, जो blanks है ये आपको आपकी नोटबुक में लिखना है, और फिर दूसरा आपको ये लिखना है, ये क्वेश्चन आंसर और राइट रॉन्ग, ये आपको आपकी फेयर कॉपी के अंदर यानी कि हिंदी की नोटबुक में आपको ये सब कुछ वन टाइम लिखना है और रीडिंग भी करना है। Okay students.